नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है ऋषिकेश और स्वागत है आप सबका आज की इस वीडियो में, जहां हम बात करने वाले हैं Skoda Octavia VRS model के बारे में। तो चलिए आज की इस वीडियो को शुरू करते हैं। तो दोस्तों, octavia जो है फ़िलहाल सिर्फ पेट्रोल में ही अवेलेबल है और ये जो सामने आप वेरिएंट देख रहे हो ये आपको मिलेगा 2.0 litre four cylinder BS6 petrol engine के साथ। इसके अलावा टोटल चार साल और एक लाख किलोमीटर तक की वारंटी भी स्कोडा की तरफ से ऑफर की गई है। इसके कीमत की अगर बात करें तो एक शोरूम प्राइस है thirty five point nine nine lakh rupees और ऑन रोड ये आपको मिल जाएगी लगभग 45 लाख रुपीज़ तक। और ये इसकी फ्रंट ग्रिल आप देख सकते हो, ये आपको मिलेगी पूरी ब्लैक पियानो फिनिश में, स्कोडा का लोगो, VRS की बैजिंग। इसके अलावा फ्रंट में आपको पार्किंग सेंसर्स भी मिलेंगे। लो बीम के लिए दिया है प्रोजेक्टर सेटअप और हाई बीम के लिए आपको मिलेंगे हैलोजन रिफ्लेक्टर्स। इसी के अंदर दिए हैं टर्न इंडिकेटर्स और एलईडी डीआरएल्स। हेडलैम्प वॉशर भी आपको मिलेगा। और ये इसके फॉग लैम्प्स। ऊपर की तरफ दिया है एक टोइंग हुक और ये सेकेंडरी ग्रिल। बोनट के ऊपर थोड़े से पैटर्न्स दिए हैं और इसमें आपको रेन सेंसिंग वाइपर्स मिलते हैं। दो वाइपर्स दिए हैं दो वॉशर्स के साथ। रूफ आपको मिलेगी पूरी ब्लैक्ड आउट। सनरूफ का ऑप्शन भी अवेलेबल है। ए पिलर दिया है बॉडी कलर में और यहाँ पे ORVM आपको मिलेगा ब्लैक पियानो फिनिश में। इसी के ऊपर आपको टर्न इंडिकेटर्स भी मिलेंगे। व्हील्स की अगर बात करें तो यहाँ पे आपको 18 इंचेस के डायमंड कट अलॉय व्हील्स मिलते हैं और इनकी टायर साइज़ है 225 बाय फोर्टी are eighteen की। और ये साइड पार्किंग सेंसर्स। गाड़ी का व्हील बेस है 2677 mm और ग्राउंड क्लियरेंस है 141 mm का। डोर हैंडल्स आपको मिलेंगे बॉडी कलर में और बी पिलर दिया है ब्लैक पियानो फिनिश में। सी पिलर भी आपको बॉडी कलर में ही मिलेगा। इसके अलावा स्कोडा और VW की गाड़ियों में आपको फ्यूल लीड ड्राइवर साइड की तरफ ही देखने को मिलेगा। तो यहाँ से आप इसमें फ्यूल भर सकते हो और इसकी फ्यूल टैंक कैपेसिटी है 50 लीटर्स की। फ्यूल लीड को ओपन करने के लिए आपको अलग से कोई लीवर नहीं मिलेगा। अगर कार अनलॉक है तो आप इसे ओपन कर पाओगे। और यहाँ पे रियर में भी आपको साइड पार्किंग सेंसर्स मिलेंगे। चलिए अब बात करते हैं इसके रियर प्रोफाइल की। तो यहाँ पे आपको माइक्रो एंटीना मिलेगा। फिर दिया है हाई माउंट स्टॉप लैम्प, ये रियर डीफॉगर्स, स्पॉइलर का ऑप्शन भी आपको मिलेगा।
और ये skoda का लोगो। नीचे की तरफ आपको मिलेगी नंबर प्लेट के लिए प्रोविज़न और इसी के ऊपर दिया है इसका रियर पार्किंग कैमरा। इस तरफ दी है skoda की बैजिंग और ये इसके एलईडी टेल लैंप्स। इसमें बैक साइड फॉग लैम्प और टर्न इंडिकेटर्स आपको हैलोजन में ही मिलेंगे। सेफ्टी में दिए हैं चार रियर पार्किंग सेंसर्स। इसके अलावा राइट साइड में आपको रियर टोइंग हुक भी मिलेगा। ऊपर की तरफ दी है VRS और octavia की बैजिंग। टेल लैंप्स का नाइट लुक भी मैं आपको दिखा देता हूँ। तो रात में ये कुछ ऐसे दिखाई देंगे। इसके अलावा नीचे की तरफ आपको दोनों साइड में exhaust मिलेंगे जो कि फंक्शनल है। सस्पेंशन सेटअप की अगर बात करें तो फ्रंट में लगा है मैकफर्सन स्ट्रट और रियर में लगा है multi element axle suspension. Front और रियर दोनों साइड में आपको डिस्क ब्रेक्स ऑफर किए गए हैं। अब देखते हैं इसके बूट स्पेस को। तो इसे आप रिमोट की से भी ओपन कर सकते हो या फिर आपको बूट लिड के ऊपर इलेक्ट्रिक टेलगेट रिलीज़ का ऑप्शन भी मिलेगा। यहाँ पे आपको टोटल 290 लीटर्स का मैसिव बूट स्पेस ऑफर किया गया है। लेफ्ट साइड में दी है एक फर्स्ट एड किट और इसी के ऊपर आपको एक बूट लैम्प भी मिलेगा। ये luggage hook, 12 volt charging socket. इसके अलावा आप इसके सीट को 60-40 स्प्लिट भी कर सकते हो। स्प्लिट करने के लिए दोनों तरफ आपको लीवर मिलेगा। और ये पार्सल ट्रे, इसमें आपको 18 इंचेस का ही स्पेयर टायर मिलेगा 125/70 टायर रेशो के साथ। बूट लिड को बंद करने के लिए ऊपर की तरफ आपको ग्रैब हैंडल का ऑप्शन भी मिलेगा। चलिए अब देखते हैं इसके डायमेंशंस को। तो इसकी लेंथ है 4689 mm, विड्थ है 1814 mm, हाइट है 1469 mm, कर्व वेट आपको मिलेगा 1403 किलो का और इसकी टर्निंग रेडियस है 5.2 मीटर्स की। गाड़ी के साथ आपको टोटल तीन रिमोट कीज़ मिलेगी जिसके ऊपर ऑप्शंस दिए हैं लॉक अनलॉक और बूट लिड को ओपन करने के लिए। इसके अलावा ये फ्लिप की है। राइट साइड में यहाँ पे आप एलईडी ब्लिंकर भी देख सकते हो। बैक साइड में दिया है skoda का लोगो। चलिए अब चलते हैं गाड़ी के अंदर। तो ये इसके डैशबोर्ड का लुक आप देख सकते हो। सिंगल टोन में डैशबोर्ड मिलेगा। डोर्स का लुक भी मैं आपको दिखा देता हूँ। तो यहाँ पे आपको मिलेगी door light, map pocket, one litre bottle holder, फिर दिया है स्पीकर।
ऊपर की तरफ आपको मिल जाएंगे ओ आर वी एम के कंट्रोल्स, तो यहाँ से आप इसे रिट्रैक्ट कर सकते हो। फोल्ड करने का ऑप्शन भी अवेलेबल है। ये इनसाइड डोर हैंडल, नीचे की तरफ आपको मिलेंगे चारों पावर विंडोज़ के कंट्रोल, विंडो लॉक का ऑप्शन भी आपको मिलेगा। और ये इसका फिक्स्ड हैंड रेस्ट, डोर के ऊपर ही आपको सिक्योरिटी अलार्म लाइट मिलेगी। यहाँ पे दी है कार्बन फाइबर फिनिशिंग, इसी के ऊपर आपको एम्बियंस लाइट भी मिलेगी। और ये डोर लीवर और ये इसके ओ आर वी एम का लुक आप देख सकते हो। ये ट्विटर। अब देखते हैं इसके पेडल्स को, तो यहाँ पे प्रॉपर डेड पेडल दिया है। ऊपर की तरफ एक लाइट भी दी है। यहाँ पे आपको 12 वे इलेक्ट्रिकली एडजस्टेबल सीट्स मिलेगी, तो इस तरह से आप इन्हें एडजस्ट कर सकते हो। तीन लोगों के लिए मेमोरी फंक्शन भी आपको इसमें मिलेगा। और ये इसकी लेदर अपॉल्स्ट्री आप देख सकते हो, काफ़ी कुशनी सीट्स दी है। फ्रंट में फिक्स और रियर में एडजस्टेबल हेडरेस्ट आपको मिलेंगे। और ये इसके डैशबोर्ड का लुक, काफ़ी ब्रॉड डैशबोर्ड आपको मिलेगा। ड्राइवर साइड एसी वेंट। इसके अलावा यहीं से आप इसके लाइट को ऑन ऑफ कर सकते हो। फ्रंट और रियर फॉग लैंप्स का स्विच भी आपको इसी के अंदर मिलेगा। फॉग लैंप्स को ऑन करने के लिए आपको इस स्विच को पुल करना होगा और ऑफ करने के लिए फिर से इसे पुश करना है। नीचे की तरफ हमें मिल जाएगा एक कन्वीनियंस स्पेस। यहाँ पे आपको ठीक ठाक स्पेस मिल जाएगा, आप कॉइन्स वगैरह इसमें रख सकते हो। और यहाँ पे दिया है इंजन स्टार्ट स्टॉप स्विच। इसमें आपको फुल्ली डिजिटल इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर मिलेगा जो शो करता है trip meter, average fuel consumption, distance to empty, digital clock, low fuel and door ajar warning और इंस्टेंटेनियस कंजम्पशन जैसे फीचर्स। इसके अलावा इसमें बहुत सारे थीम्स भी आते हैं, तो मैं ये आपको चेंज करके दिखा देता हूँ। तो आप यहाँ पे देख सकते हो आपके पास डिफरेंट डिफरेंट ऑप्शंस आ जाते हैं थीम्स को सेट करने के लिए। चलिए अब देखते हैं इसके स्टीयरिंग व्हील को। तो यहाँ पे आपको flat bottom leather wrapped steering wheel मिलेगा। होल्ड करने में ये काफ़ी इजी है। ऊपर की तरफ दिए हैं मीडिया के कंट्रोल्स, तो यहीं से आप इसके वॉल्यूम को इंक्रीज़ और डिक्रीज़ कर पाओगे। बीच में दिया है स्कोडा का लोगो, नीचे लिखा है एयरबैग के बारे में और इसी के अंदर आपको हॉर्न भी मिलेगा। दूसरी तरफ दिए है एम आई डी के कंट्रोल्स। इसमें आप स्पीड लिमिट भी सेट कर सकते हो। टॉगल्स की अगर बात करें तो यहाँ पे राइट साइड में आपको मिलेंगे वाइपर और वॉशर के कंट्रोल्स। इसके अलावा पेडल शिफ्टर्स भी दिए हैं और वहीं पे लेफ्ट साइड में दिए हैं लाइट इंडिकेटर और क्रूज कंट्रोल के स्विचेस। और ये इसकी एसी वेंट्स। यहाँ पे मिडल में आपको मिलेगा हज़ार्ड लाइट का स्विच।
यहाँ पे आपको मिलेगा एट इंचेस का टच स्क्रीन इंफोटेनमेंट सिस्टम जो सपोर्ट करेगा Android Auto, Apple CarPlay, USB, aux, Bluetooth, steering mounted controls और रियर पार्किंग कैमरा जैसे फीचर्स को। इसके अलावा आप इसमें एम पी थ्री और एफ एम रेडियो भी प्ले कर पाओगे। और ये रहे इसके एसी और हीटर के सेवरल कंट्रोल्स। तो यहाँ पे आपको dual zone automatic climate control मिलेगा। यहाँ पे दिया है एक यूएसबी सॉकेट। नीचे आपको मिलेगा एक छोटा सा कन्वीनियंस स्पेस। फिर दिया है traction control system, parking sensors, auto ignition on off, car lock unlock और वीआरएस मोड के स्विचेस। ट्रांसमिशन की अगर बात करें तो यहाँ पे आपको मिलेगा seven speed dual clutch automatic DSG gear box. नीचे मोड्स दिए हैं पार्किंग, रिवर्स, न्यूट्रल और ड्राइव। और ये इसका लाइटर आप देख सकते हो। फिर दिए हैं तीन cup holders, this might be a trash can. और ये इसका हैंड ब्रेक, यहाँ पे आपको क्रोम टिप का ऑप्शन मिलेगा। फिर दिया है आर्म रेस्ट, आर्म रेस्ट में आपको ठीक ठाक स्पेस मिलेगा। ये आपको मिलेगा पूरा ब्लैक कलर में। को ड्राइवर साइड सीट, सामने के डोर का लुक भी आप देख सकते हो। इसमें फ्रंट में आपको बहुत ही बढ़िया लेग रूम मिलेगा। अब ओपन कर लेते हैं इसके ग्लव बॉक्स को। तो यहाँ पे आपको डिसेंट स्पेस मिलेगा। और ये रहा स्कोडा का multimedia, passenger airbag control. इसके अलावा आपको लाइट और कूलिंग का ऑप्शन भी मिलेगा। यहाँ पे ओनर्स मैनुअल भी दिया है, मैं एक बार आपको निकाल के दिखा देता हूँ। डैशबोर्ड के ऊपर पूरा हार्ड प्लास्टिक मटेरियल का यूज़ किया गया है। यहाँ पे लिखा है एयरबैग के बारे में। ऊपर की तरफ दिया है एक grab handle. Co driver side sun visor में आपको वैनिटी मिरर मिलेगा। बीच में दिया है एक माइक ताकि आप ब्लूटूथ के थ्रू कॉल कर सको। यहीं पे आपको सनरूफ का स्विच भी मिलेगा। इसका जो फ्लैप है उसे आपको हाथ से ही ओपन और क्लोज करना होगा। इसके अलावा बीच में लाइट के ऑप्शंस भी दिए हैं, आप इन्हें यहीं से सेट भी कर सकते हो। साइड में आपको इंडिविजुअल लाइट के लिए स्विचेस मिलेंगे। इसके अलावा I R V M दिया है ऑटो डिमिंग फंक्शन के साथ। ड्राइवर साइड सनवाइज़र में भी आपको वैनिटी मिरर मिलेगा, लेकिन लाइट नहीं दी है। तो सामने से हमने अच्छे से बात कर ली है। अब चलते हैं इस गाड़ी के बैक सीट पे।
तो ओपन करते हैं इसके डोर को और ये रहा इसका इनसाइड स्पेस। काफ़ी बढ़िया स्पेस आपको मिलेगा। डोर के ऊपर दिया है map pocket, one litre bottle holder, फिर दी है स्पीकर ग्रिल। ऊपर की तरफ आपको मिलेंगे रियर पावर विंडोज़ के कंट्रोल्स और ये इसका inside door handle, fixed hand rest. इसके अलावा यहाँ पे आपको चाइल्ड सेफ्टी लॉक भी मिलेगा। ये इसका डोर लीवर। रियर में आपको दिए हैं एडजस्टेबल हेड रेस्ट। यहाँ पे दिए हैं आइसोफिक्स चाइल्ड सीट माउंट्स। चलिए अब चलते हैं गाड़ी के अंदर। तो यहाँ पे मेरी जो हाइट है वो है फाइव फीट एट इंचेस और सामने का सीट फ़िलहाल मेरे हाइट के अकॉर्डिंग एडजस्टेड है, तो मुझे जो लेग रूम मिल रहा है वो आप देख सकते हो। हेडरूम भी बहुत बढ़िया है। अंडर थाई सपोर्ट की अगर बात करें तो ये भी आपको बेस्ट इन क्लास मिलेगा। रियर में आपको एसी वेंट्स मिलेगी, जिसके ठीक नीचे दिए हैं दो यूएसबी सॉकेट्स और यहाँ पे आपको एक एशट्रे मिलेगा। इसके अलावा यहाँ पे जो हम्प है वो आप देख सकते हो, तो तीन लोगों को रियर में बैठने में दिक्कत हो सकती है। और ये रियर डोर का लुक। इसके अलावा रियर सीट के पीछे आपको अच्छा खासा स्पेस मिल जाता है, जहाँ पे आप थोड़ा बहुत लगेज बड़े आराम से रख पाओगे। इसमें आपको रियर आर्मरेस्ट भी मिलेगा तीन कप होल्डर्स के साथ, और यहीं से आप इसके बूट स्पेस को भी एक्सेस कर सकते हो। ऊपर की तरफ आपको ग्रैब हैंडल मिलेगा। इसके अलावा रियर में आपको मिलेगा एक केबिन लैम्प, ये आपको हैलोजन में मिलेगा, जिसके लाइट का थ्रो आप देख सकते हो। और ये इसके बैक सीट से इसके डैशबोर्ड का लुक आप देख सकते हो। अब हम बात करेंगे इस गाड़ी के सेफ्टी की। तो सेफ्टी में आपको मिलती है nine air bags, middle rear three point seat belts, seat belt warning, ABS with EBD, brake assist, engine immobiliser, child safety lock, remote central locking, anti theft alarm, day night rear view mirror, door ajar warning, auto headlamps, front and side impact beams, front seat belt with pre tensioners and load limiters, speed sensing auto door lock, tyre pressure monitoring system, ISOFIX child seat mounts, hill hold control, traction control system, electronic stability program, electronic lock differential, auto parking और rear parking sensors with camera जैसे सेफ्टी फीचर्स। अब हम बात करेंगे इस गाड़ी के इंजन स्पेसिफिकेशन की। तो इसके इंजन बे को ओपन करने के लिए आपको को ड्राइवर साइड डोर ओपन करना होगा और यहाँ से आप इसके इंजन बे को ओपन कर सकते हो। इसमें आपको मिलेगा two litre inline four cylinder B S six petrol engine, जो मैक्सिमम पावर प्रोड्यूस करता है two hundred and forty one B H P की फाइव थाउजेंड आर पी एम पे।
और आपको मैक्सिमम टॉर्क मिलता है 370 न्यूटन मीटर का 1600 आरपीएम पे। इसमें आपको माइलेज मिलेगा 12.6 किलोमीटर पर लीटर तक का। और अगर बात करें ट्रांसमिशन की तो ये अवेलेबल है seven speed dual clutch automatic gear box के साथ में। तो दोस्तों, मुझे उम्मीद है आज की ये वीडियो आपको पसंद आ जाएगी। पसंद आए तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब कर दीजिए। अगली वीडियो तक दोस्तों हेलमेट पहनिए, सीट बेल्ट पहनिए और सुरक्षित रहिए। धन्यवाद।